नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 12 दिसंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो आज शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। विधानसभा सत्र छात्रवृत्ति घोटाले में सत्ताईस निजी संस्थानों पर सीबीआई जांच, ग्यारह के खिलाफ पेश की चार्जशीट। तो शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर ने बताया कि प्रदेश सहित पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के कुल सत्ताईस निजी शिक्षण संस्थानों के खिलाफ छात्रवृत्ति घोटाले की सीबीआई जांच कर रही है। कोर्ट में ग्यारह संस्थानों के जो है मालिकों और कर्मचारियों के खिलाफ तीन आरोप पत्र भी दायर हो चुके हैं। तो वित्तीय वर्ष 2013 से 14 से 16 से 17 के दौरान जो है प्रदेश में हुए छात्रवृत्ति घोटाले की सीबीआई जांच शुरू होने के बाद निजी शिक्षण संस्थान सतर्क हो गए हैं। बीते तीन वर्षों से छात्रवृत्ति गबन का प्रदेश में एक भी मामला जो है सामने नहीं आया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, नई सुविधा हिमाचल में तीन जगह जल्द बनकर तैयार होंगी अनाज मंडियां, मंत्री ने जो है विधानसभा में दी जानकारी। तो हिमाचल प्रदेश में नई अनाज मंडियां स्थापित करने और पुरानी मंडियों के जो है सुधारीकरण के विषय पर चर्चा के लिए इंदौर के विधायक रीता देवी और चिंतपूर्णी के विधायक बलबीर सिंह सदन में जो है प्रस्ताव लाए। प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान विधायक रीता देवी ने कहा कि उनके विधानसभा क्षेत्र की उपजाऊ भूमि पर बहुत से लोगों की आर्थिक खेतीबाड़ी पर निर्भर है, लेकिन किसान आंदोलन में हिमाचल के किसानों के शामिल न होने के कारण जो है पंजाब की मंडियां इनके लिए जो है बंद कर दी गई। अगली न्यूज़ आपके सामने, बिलासपुर हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज में 14 दिसंबर से पहले सत्र की ऑफलाइन कक्षाएं। तो Himachal Pradesh hydro engineering college का छात्रावास जो है तैयार ना होने के कारण करीब तीन सप्ताह पहले कॉलेज में ऑनलाइन कक्षाएं जो है शुरू कर दी गई थी, लेकिन अब तेरह दिसंबर को कॉलेज का निर्माण कार्य कर रही कंपनी छात्रावास जो है तैयार कर कॉलेज प्रबंधन को जो है सौंप देगी। तो लंबे इंतजार के बाद हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर के बंदला स्थित हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज में चौदह दिसंबर से पहले सत्र की ऑफलाइन कक्षाएँ जो है शुरू होंगी। अगली न्यूज़ आपके सामने, सी एंड बी अध्यापक संघ ऊना के चुनाव में रमन सहोड़ चौथी बार बने अध्यक्ष। तो सी एंड बी अध्यापक संघ ऊना के त्रिवार्षिक चुनावों में रमन सहोड़ लगातार चौथी बार अध्यक्ष पद पर जो है चुना गया है। चुनाव चुनाव जो है बीआरसी भवन ऊना में संपन्न हुए। अगली न्यूज़ आपके सामने, रविंद्रनाथ टैगोर राजकीय महाविद्यालय सरकाघाट में बताए विद्युत संरक्षण के उपाय।
तो रविंद्रनाथ टैगोर राजकीय महाविद्यालय सरकाघाट में हिमाचल प्रदेश के जो है घरेलू उपभोक्ताओं के संदर्भ में विद्युत संरक्षण, सुरक्षा उपाय और उपभोक्ता अधिकार जागरूकता विषय पर एक दिवसीय राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, अंतर महाविद्यालय महिला कबड्डी प्रतियोगिता का शुभ आरंभ तेईस कॉलेजों की टीमें ले रही हैं भाग। तो हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की अंतर महाविद्यालय महिला कबड्डी प्रतियोगिता का शुभ आरंभ गौतम कॉलेज हमीरपुर में किया गया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में प्रदेश के उद्योग एवं परिवहन मंत्री विक्रम ठाकुर ने शिरकत की। प्रतियोगिता का पहला मैच जो है राजकीय महाविद्यालय सांगड़ा और राजकीय महाविद्यालय पांवटा साहिब के बीच खेला गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, मंडी में बन रही विधानसभा की मतदाता मतदान सूचियाँ व्यवस्थाओं का जायजा लेने पहुँचे अधिकारी। तो मंडी विधानसभा की बन रही मतदान सूचियों को लेकर जो है भारत निर्वाचन आयोग के सहायक आयुक्त प्रियंशु मंडल ने जो है मंडी में निरीक्षण कर व्यवस्थाओं का जो है जायजा लिया है और मतदान सूचियों को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दिए हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने है, इंजीनियरिंग छोड़ मंडी के आशीष जो है चला रहे कैश्यू हाउस आज कई कईयों को जो है दे रहे रोजगार। तो पेशे से सिविल इंजीनियर आशीष कुमार की सफलता की कहानी स्वाद, सेहत, स्वरोजगार और सरकारी सहयोग के शानदार मेल से युवा उद्यम का बेहतरीन जो है उदाहरण बन गई है। मंडी जिले की सुंदरनगर तहसील के रामपुर कनैड के बत्तीस वर्षीय आशीष मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना में सरकारी मदद से कैश्यू हाउस जो है चला रहे हैं। अगली न्यूज़ आपके सामने, बिलासपुर के राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय में बनेंगे चार स्मार्ट क्लासरूम व एक रिसर्च सेंटर। तो उत्कृष्ट महाविद्यालय में शामिल बिलासपुर के राजकीय स्नातकोत्तर विद्यालय महाविद्यालय में छात्रों को बेहतर शिक्षा प्रदान करने के लिए चार जो है स्मार्ट क्लासरूम बनेंगे। अगली न्यूज़ आपके सामने, गोविंद सागर झील गंभोरला ट्रसल के पास जो है वाटर स्पोर्ट्स का सफल ट्रायल। तो बिलासपुर से न्यूज़ है कि Govind Sagar adventure and water sport sports association एवं पर्यटन विभाग के अंतर्गत Govind Sagar tour and travel agency के संयुक्त तत्वाधान में अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण संस्थान मनाली के सहयोग से एक दिवसीय वाटर स्पोर्ट्स फ्रेंडली मीट का आयोजन किया गया। अगली न्यूज़ आपके सामने, अश्लील तस्वीरें भेजने वाला आरोपी गिरफ्तार। तो शिमला से न्यूज़ है कि शिमला पुलिस ने सोशल मीडिया पर अश्लील वीडियो भेजने वाले आरोपी को पकड़ लिया है। आरोपी पुलिस ने पटना से गिरफ्तार किया है। शिमला के एक थाना में शिकायत दर्ज हुई थी कि आरोपी फोन पर अश्लील बातें व तस्वीरें भेजता है। तभी शिकायतकर्ता की शिकायत पर पुलिस ने मामले को लेकर जाँच शुरू की और आरोपी को पकड़कर पटना से शिमला लाई है।
अगली न्यूज़ आपके सामने, चंबा तीसा मार्ग पर एक दशमलव एक सौ बयालीस किलोग्राम चरस के साथ जो है दबोचा तस्कर। तो चंबा पुलिस टीम ने जो है चंबा तीसा मार्ग पर नाकाबंदी के दौरान एक तस्कर को एक किलो एक सौ बयालीस ग्राम चरस के साथ जो है दबोचने में सफलता हासिल की है। अगली न्यूज़ आपके सामने, पुरानी पेंशन बहाली आंदोलन से जयराम सरकार ही नहीं कांग्रेस को भी लेना होगा सबक, संजीव गुलेरिया। तो धर्मशाला में हजारों कर्मचारियों द्वारा पुरानी पेंशन बहाली के लिए आंदोलन करने के बाद जयराम सरकार द्वारा कमेटी गठित करने की तत्काल अधिसूचना जारी करने पर जो है न्यू पेंशन स्कीम रिटायर्ड कर्मचारी अधिकारी महासंघ डॉक्टर संजीव गुलेरिया ने जो है कर्मचारी अधिकारी और नारी शक्ति को बधाई दी है। अगली न्यूज़ आपके सामने, इंटर कॉलेज फुटबॉल प्रतियोगिता में कांगड़ा ने शिमला को हराया। तो ऐतिहासिक चौगान मैदान में जो है इंटर कॉलेज फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया जा रहा है। डॉक्टर वाई एस परमार महाविद्यालय नाहन के तहत खेली जा रही इंटर कॉलेज राज्य स्तरीय फुटबॉल चैंपियनशिप के जो है आज दूसरे दिन कांगड़ा ने शिमला को हार हराकर जो है प्रतियोगिता के अगले दौर में प्रवेश किया। अगली न्यूज़ आपके सामने, ससुराल जा रहे व्यक्ति के साथ हादसा, दो दिन बाद खाई से बरामद हुआ शव। तो सुंदरनगर मंडी से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपके सामने, देर शाम नगर नशाला सड़क में एक वाहन दुर्घटनाग्रस्त, चालक की मौत। तो कुल्लू से न्यूज़ है कि पतलीकुल थाना के अंतर्गत शनिवार देर शाम को जो है सूचना प्राप्त हुई कि नगर के समीप नशाला गांव से थोड़ी पीछे बड़ा मोड़ के पास वाहन के दुर्घटना ग्रस्त हुआ है। तो दोस्तों ये थी आज 12 दिसंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम की पाँच बजे की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।